काम के नहीं है। अगर एज ए देखिए बड़े बड़े जो जिनके पास एज ए मशीनरी है, इक्विपमेंट्स है, सॉफ्टवेयर है, लोग है, टीम है, वो लोग ये यूज़ करते हैं मॉन्टे कार्लो सिमुलेशन। इस इसमें क्या होता है कि मान लेते हैं कि नौ रुपये में कोई स्ट्राइक प्राइस चल रहा है, ठीक है, अगर नौ रुपये से प्राइस दस।
नमस्कार मेरी ट्रेडिंग फैमिली, तो कैसे हो आप सब और कैसी चल रही है आप सबकी ट्रेडिंग। मैं हूं आपका दोस्त आशीष और आप देख रहे हैं BENGAL BULLS। तो यह है हमारा ऑप्शन ट्रेडिंग कोर्स का आज है हमारा चौथा पार्ट। पहला तीन पार्ट आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहाँ पे जाइए और प्लीज़ उस उन वीडियोस को आप देखिए, वो क्लासेस को आप देखिए, तो आपको जो है ये पार्ट आपको समझ में आएगा। देखिए ये कोर्स भले यूट्यूब पे फ्री है लेकिन किसी भी पेड कोर्स से कम नहीं होगा, इतना मेरा गारंटी है। और ये कोर्स ख़त्म होते होते आपका जो ऑप्शन का बेसिक्स है वो बिल्कुल भी क्लियर हो जाएगा। और इस सीरीज़ में भले बेसिक कोर्स है लेकिन मैं अगर कोर्स सही चलता है, मतलब यूट्यूब पे सही चलता है, तो मैं इंटरेस्ट लेके बाकी फुल ऑप्शन ट्रेडिंग का कोर्स भी बना दूंगा, डोंट वरी। लेकिन फ़िलहाल हमारे बेसिक कोर्स चलेंगे, बेसिक थ्योरेटिकल कोर्स चलेंगे और इसमें हम सीखेंगे ऑप्शन का ए टू जेड, जितने भी आपके ऑप्शन ट्रेडिंग के करियर में काम आने वाली हर एक चीज़ मैं कवर करूंगा। तो आज का क्लास है ऑप्शन प्राइसिंग मॉडल या ऑप्शन प्रीमियम। तो मिलते हैं हमारे स्क्रीन पर, आगे की जर्नी हम वहीं से शुरू करते हैं। ओके ट्रेडर्स, तो शुरू करते हैं हमारा chapter 4 option pricing model. तो क्लास शुरू करने से पहले मैं कुछ आ, बातें आपको शेयर कर देता हूँ कि अगर देखिए मेरे को जितना नॉलेज है और एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से मैं आपको सिखा दूंगा या उतना मैं आपको सिखा दूंगा। कोई भी अगर भूल चूक हो जाता है तो प्लीज़ छोटे भाई या बड़ा भाई समझ के प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं ऑप्शन प्राइसिंग मॉडल। ऑप्शन का जो प्राइसिंग है या प्रीमियम है वो डिसाइड कौन करता है और कैसे डिसाइड होता है। तो ऑप्शन का जो प्राइसिंग है कौन डिसाइड करता है? ऑब्वियसली मैं, आप, यानी कि ऑप्शन बायर और सेलर, बायर और सेलर मिलके ही जो है प्राइस को डिसाइड करते हैं। यहाँ से जो है बायर जो बिड लगाते हैं और सेलर जो है, मतलब ये बायर और सेलर जो है बिड आस्क करते हैं और इनके बीच में जब मतलब मैच हो जाता है इनके बिड आस्क में, तभी जो है एक प्राइस डिसाइड होता है। तो अभी समझते हैं इस प्राइसिंग मॉडल की हमें ज़रूरत क्या है या इसको सीखने की हमें ज़रूरत क्या है इस प्राइसिंग मॉडल को। देखिए ट्रेडर्स, तो ये जो है एक बेसिक कॉन्सेप्ट है ऑप्शन का प्राइसिंग का, मतलब कि इसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इसके कैलकुलेशन जो है क्या है और इस कैलकुलेशन के थ्रू आपको या मेरे को या हर रिटेल ट्रेडर को क्या मदद मिल सकता है।
क्या मदद मिल सकता है? तो ये चीज़ है कि देखिए, जब आप Option Pricing Model को समझ जाएंगे, इसको कैलकुलेशन करना समझ जाएंगे, तो आप इससे जो है एक ऑप्शन का फेयर वैल्यू, मतलब जो भी आप स्ट्राइक प्राइस के जो ऑप्शन के प्रीमियम आप पे कर रहे हो या खरीद रहे हो या बेच रहे हो, उसका जो है फेयर वैल्यू क्या है, मतलब कि क्या वो प्राइस जो है, वो जो प्राइस है जो भी डिसाइड हुआ है कि बाईस हज़ार एक सौ का जो प्राइस है, एक सौ का स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम जो हम डेढ़ सौ में खरीद रहे हैं, मान लेते हैं एज एग्जांपल, क्या ये डेढ़ सौ रुपीज़ जो प्राइस है ये क्या मतलब सही प्राइस है, कैसे पता करें? मतलब क्या ये मुझे ज़्यादा तो नहीं, ज़्यादा मतलब ज़्यादा महंगा तो नहीं बेच रहा है कोई, या कोई मैं, मैं इसको सस्ता तो नहीं बेच रहा हूँ। अगर आप ऑप्शन बायर हो तो आप जब खरीदने जाओगे तो आपको ये पता लग जाएगा क्या मुझे ये महंगा मिल रहा है, मतलब ज़्यादा ओवर प्राइस में मिल रहा है या कम में मिल रहा है। इसको हम पता कैसे करें, इसी चीज़ को हम, इसी चीज़ का जो मेन मकसद है इस क्लास का। तो सबसे पहले समझते हैं ऑप्शन का प्राइसिंग बनता कैसे, ऑप्शन का प्रीमियम बनता किस कैसे है। तो ऑप्शन का प्राइसिंग दो चीज़ों को मिला के बनता है, इंट्रिंसिक वैल्यू और एक्सट्रिंसिक वैल्यू। इन दो का जो प्लस है, इन दोनों का जो पॉजिटिव वैल्यू है उसी को मिला के जो बनता है हमारा ऑप्शन प्रीमियम। मतलब इन दोनों को अगर गुना कर देंगे तो बन जाएगा हमारा ऑप्शन का प्रीमियम। अभी समझते भैया अब ये इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है, एक्सट्रिंसिक वैल्यू क्या है। मैं जानता हूँ बहुत सारे लोगों को पता होगा इस चीज़ का, लेकिन बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता होगा। तो मैं एज ए सबको मैं समझ रहा हूँ कि आपको नहीं पता है, इस मतलब इस पॉइंट ऑफ व्यू से आप लीजिए क्लास को कि आपको जो है पता नहीं है, मैं इसलिए बता रहा हूँ। तो इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है, देखिए सीधे शब्दों में कहूँ, अगर मैं मतलब देसी शब्दों में कहूँ इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है, तो इंट्रिंसिक वैल्यू का मतलब होता है किसी चीज़ का एक्चुअल वैल्यू। मतलब कोई भी चीज़ है इसको जो है ले दे के इसका प्राइस जो है इतना होना ही चाहिए। एग्जाम्पल के साथ समझते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है, फिर आएंगे एक्सट्रिंसिक वैल्यू क्या होता है, फिर इन दोनों को मिला के कैसे प्रीमियम बनता है, हर एक चीज़ हम आगे क्लास में सीखेंगे। एग्जाम्पल से समझते हैं कि मान लेते हैं कि आप जो है यहाँ पे सुबह सुबह फ्रूट खरीदने जाते हैं और यहाँ पे आप तरबूज खरीदने जाते हैं फ्रूट शॉप में। अभी आप जाके फ्रूट वाले को बोलते भैया तरबूज कितने का है, तो फ्रूट वाले भैया आपको बोलते हैं कि तरबूज जो है वो चालीस रुपीज़ का, चालीस रुपया का है, राइट। आप अपने दोस्त से पूछते हैं जो कि थोड़ा जानकार है, मंडी वगैरह जाता है, मतलब सब्जी मंडी या फ्रूट मंडी वगैरह जाता है, तो वो बताए, बता भाई क्या इस तरबूज का प्राइस ये मेरे को चालीस रुपया बता रहा है, तो ये क्या चालीस रुपया है एक्चुअली? तो आपका दोस्त आपको बताता है देख मैं मंडी में गया था तो मुझे वहाँ पे जो है तीस रुपया का, मतलब थर्टी रुपीज़ का जो है मुझे तरबूज मिला। और ये जो फ्रूट शॉप वाला है इसने भी मान ले वहाँ से जो है तीस रुपये से तो लाया है, इतना तो ले दे के इसका प्राइस है। तो ये ये जो आपका दोस्त है आपको बोल रहा है कि ये जो है तीस रुपये में ये तरबूज लाया है, इतना गारंटी है। तो मतलब इसका जो एक्चुअल वैल्यू है तरबूज का, ये हो गया हमारा इंट्रेंसिक वैल्यू, मतलब एक्चुअल वैल्यू तरबूज का वही होता है हमारा इंट्रेंसिक वैल्यू। और जो ये दस रुपये एक्स्ट्रा मांग रहा है, मतलब तरबूज वाला है चालीस रुपया मांग रहा है, तो ये है इसका जो दस रुपये एक्स्ट्रा मांग रहा है, ये इसका जो है इसने जो टाइम इन्वेस्ट किया है, जो इसने लाने का खर्चा वहाँ से टाइम इन्वेस्ट किया, इसने जो रिस्क उठाया कि तरबूज बिकेगा नहीं बिकेगा, उसका उसको मतलब एक हिसाब किताब लगा के इसने जो है दस रुपये एक्स्ट्रा करके अपने पॉकेट में डाल रहा है, मतलब चालीस रुपये ये फेयर वैल्यू पे है। तो इसका जो तीस रुपया है ये इसका एक्चुअल वैल्यू है, मतलब हमारा इंट्रेंसिक वैल्यू है, और जो दस रुपये एक्स्ट्रा मांग रहा है ये इसका टाइम वैल्यू या इसकी इसने जो मेहनत की है उसका वैल्यू है। ये तो क्या एग्जाम्पल हो गया। अभी समझते हैं तो इंट्रेंसिक वैल्यू का मतलब टेक्निकल लैंग्वेज में कैसे समझे। तो इंट्रेंसिक वैल्यू जो होता है एक्चुअली वो होता है positive difference between spot and strike price. मतलब अगर जो आपका प्राइस मतलब स्ट्राइक प्राइस है वो अगर पॉजिटिव हो चुका है, मतलब इन द मनी हो चुका है, तो उसमें जो है इंट्रेंसिक वैल्यू एक्चुअल वैल्यू उसके अंदर आ चुका है, मतलब उसमें इंट्रेंसिक वैल्यू आ चुका है। ऑब्वियसली हम समझेंगे इसको ऑप्शन चेन में जाके समझेंगे, पहले मोटा मोटा समझ लेते हैं। और उसके अंदर उसके अंदर जो है मतलब प्रीमियम मिल रहा है, जो एक्सपायरी बीच में है कि सात दिन के अंदर जो ऑप्शन सेलर को रिस्क होगा, नहीं उससे पहले समझ लेते हैं एक्सट्रिंसिक वैल्यू को समझ लेते हैं। जो मेन है हमारा एक्सट्रिंसिक वैल्यू या टाइम वैल्यू जिसको हम बोलते हैं, टाइम वैल्यू, इसको समझ लेते हैं। दोबारा एक बार एग्जाम्पल में चलते हैं, मैंने वैसे बता दिया था फिर भी एक बार बता देता हूँ। तो अभी इसके दोस्त ने बताया कि भैया ये सड़ा हुआ पपीता यहाँ पे आप बेच रहे हो, ये कितने का दोगे? तो दुकानदार बोलता है कि सर ये जो है, अब ये जो बंदा है ये इसको जो सस्ते में चाहिए सामान, बस ये जो बंदा है इसको हमेशा सस्ते में सामान चाहिए, और ये थोड़ा सा जो है एनालिसिस वगैरह जानता है, और इसलिए इसने पूछा कि आपके पास जो सड़ा हुआ पपीता, ये पपीता को मान लेते हैं सड़ चुका है, आधा सड़ चुका है, इसके अंदर जो है आधा हमारा मतलब अच्छा बचा हुआ है, राइट। तो दुकानदार से पूछता है, तो दुकानदार भी बोलता है पपीता मेरा बिकना है नहीं, ठीक है। दुकानदार सोचता है कि ये पपीता जो है ये मेरे बिकने तो है नहीं, तो मैं इसको बता दूँ, बोला सर दस रुपये का ले जाओ। तो इसने जो है इसके दोस्त को बोला दस रुपये का आप ले जाओ। अब इस दोस्त ने जो है मंडी वगैरह जाता है, इसको एनालिसिस वगैरह आता है, इसने गया था, इसने पता किया कि पपीते के जो दाम है वो कल बढ़ने वाला है, और ये पपीता जो है एक दिन और अगर रह गया तो पूरा ही सड़ जाएगा, इसमें जो आधा बचा हुआ है वो भी नहीं बचेगा।
तो इसका दोस्त बोलता है ठीक है भैया, तो ये जो है हम दस रुपये में मुझे दे दो। और ये जो है इसको पता है कि बिकने है नहीं पपीते, तो इसने जो है दस रुपये में इस जेंटलमैन को दे देता है। अब ये भैया जेंटलमैन खुश, क्यों? क्योंकि ये पपीता ख़राब हो चुके थे, सड़ सड़ चुके थे, मार्केट में इसके वैल्यू नहीं था। लेकिन कहीं ना कहीं इसको एज ए एनालिसिस हो रहा था, इसको दिमाग मतलब इसको पता था कि बाज़ार में जो है पपीते के डिमांड ज़्यादा बढ़ने वाला है, तो पपीता कल बारह रुपये में या तेरह रुपये में कैसे ना कैसे बेच ही देगा। तो इसी चक्कर में इसने ले लिया। अब ये जो इसके अंदर जो मतलब इसका जो कोई वैल्यू नहीं है, मतलब इसको जो इसने फालतू का सामान लिया, यही होता है हमारा out of the money item, मतलब out of the money strike price, जिसमें कि एक एनालिसिस होता है कि यहाँ पे जो है प्राइस जा सकता है, वहाँ पे प्राइस गया नहीं है, वो चीज़ अभी उसका कोई वैल्यू नहीं है, उसमें खाली एक टाइम वैल्यू बचा है, एक दिन इसका जो बचा है कि एक दिन के बाद ये पपीता सड़ जाएंगे। अगर कल तेरह रुपये में ये बिक नहीं, बिक नहीं पाया, मतलब बेच नहीं पाया, तो कल ये पूरा पपीता सड़ गया, मतलब इसका दस रुपये जो है वो गया। और यहाँ पे जो है सेलर, मतलब सेलर तो अपना प्रीमियम लेके निकल लिया। अब ये बेचारा या तो अगर कल तेरह रुपये में इसने बेच दिया तो इसको प्रॉफिट हो जाएगा, और या तो पूरा फल ही सड़ जाएगा। मतलब कि ये जो आउट ऑफ द मनी हम खरीदते हैं, मतलब आउट ऑफ द मनी जो हम स्ट्राइक प्राइस होता है, उसी को जो मैं एग्जांपल के लिए एज ए सड़ा हुआ पपीते के नाम ले रहा हूँ, ऐसे कोई गलत उसमें मत लेना। तो ये चीज़ मैं थोड़ा सा एक्सट्रिंसिक वैल्यू और इंट्रिंसिक वैल्यू समझाने की कोशिश कर रहा था। अभी चलते दोबारा इस स्लाइड में चलते हैं। अभी देखिए, अगर प्राइस ऑलरेडी अगर इन द मनी हो चुका है तभी जो है उसमें वैल्यू होता है, मतलब एक्सट्रिंसिक वैल्यू उसका रियल वैल्यू होता है। नहीं तो जो आउट ऑफ द मनी रहता है उसका जो है कोई वैल्यू नहीं होता, उसमें खाली एक एक्सपायरी तक जो ऑप्शन सेलर जो एक रिस्क उठा रहा है उसी रिस्क का जो है ऑप्शन सेलर उसका पैसा लेता है out of the money. Okay, तो इसी इन्हीं दो चीज़ को मिला के जो बनता है हमारा option premium. In the money में हुआ तो इंट्रिंसिक वैल्यू और एक्सट्रिंसिक वैल्यू दोनों को मिला के बनेगा प्रीमियम, और आउट ऑफ द मनी अगर हुआ स्ट्राइक प्राइस तो खाली एक्सट्रिंसिक वैल्यू को मिला के ही बन जाएगा प्रीमियम, उसमें कोई भी इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होता है। अभी ऑप्शन चेन में चलते हैं और समझते हैं इसको। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, जैसे कि मैंने बताया इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होता है, positive difference between strike price, sorry spot price and strike price. मतलब कि जैसे कि ये साइड का जो है कॉल का साइड है और ये साइड जो है पुट का साइड है, ठीक है। पॉजिटिव डिफरेंस मतलब एक्सट्रिंसिक वैल्यू निकालना बहुत ही आसान है। एक्सट्रिंसिक वैल्यू कैसे निकालते हैं, जैसे कि मान लेते हैं कॉल के साइड से हम अंडर समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि मान लेते हैं हम बाईस हज़ार दो सौ का स्ट्राइक प्राइस को हम लेते हैं बाईस हज़ार दो सौ का। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो।
ओके ओके ट्रेडर्स, मैं उम्मीद करता हूँ आपको अभी ऑप्शन चेन साफ साफ दिखाई दे रहा होगा। ओके ट्रेडर्स, तो यहाँ पे हमारा स्पॉट प्राइस क्या है, जो जहाँ पे एट द मनी मतलब मार्केट जहाँ पे खड़ा है, मतलब जैसे कि ये हो गया हमारा स्पॉट प्राइस 2300 का जो है ये हमारा स्पॉट प्राइस हो गया। अभी मेरे को जो है दो हज़ार बाईस, दो हज़ार, सॉरी, बाईस हज़ार दो सौ का जो स्ट्राइक प्राइस है, इसका जो प्रीमियम हमको मिल रहा है 179 के आसपास जो हमें प्रीमियम मिल रहा है, ठीक है। तो अभी इसके अंदर से मुझे कैसे पता लगेगा कि एक्सट्रिंसिक इंट्रिंसिक वैल्यू कितना है, तो बहुत ही सिंपल है, 2023 माइनस बाईस हज़ार दो सौ मतलब हंड्रेड पॉइंट, हंड्रेड पॉइंट जो इसके अंदर इंट्रिंसिक वैल्यू है, बाकी जो सेवेंटी नाइन रुपीज़ मिल रहा है, सेवेंटी नाइन रुपीज़ ये है इसका टाइम वैल्यू, मतलब जो ऑप्शन सेलर ने जो एक्सपायरी तक का एक रिस्क उठाया है उसी का जो इसने प्रीमियम चार्ज किया टाइम वैल्यू। बाकी जो इसके अंदर तो ऑलरेडी ट्रेड हो चुका है, मतलब ये इन द मनी हो चुका है, तो इसके अंदर ऑलरेडी हंड्रेड पॉइंट इसका एक्चुअल वैल्यू आ चुका है, मतलब इंट्रिंसिक वैल्यू आ चुका है। इसी को अगर ऑपोजिट साइड में पुट साइड में देखोगे तो कहा गया इसमें जो है नाइन्टी टू रुपीज़ का आसपास जो प्रीमियम हमको मिल रहा है। तो यहाँ पे जो है पुट का जो प्रीमियम है यहाँ पे कोई भी इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं है, क्योंकि अगर मैं ऊपर साइड से देखूँ तो ये इन द मनी नहीं हुआ है, मतलब पुट साइड से मैं देखूँ, पुट साइड से मैं जो उल्टे साइड में ये चीज़ें इन द मनी हो चुका है, ये सारी चीज़ें। और कॉल साइड में इस साइड के जो ऑप्शन मतलब स्ट्राइक प्राइस है, ये चीज़ें जो है इन द मनी हो चुका है, ठीक है, राइट। तो बस यही कॉन्सेप्ट था कि जो एक्सट्रिंसिक वैल्यू है spot price minus strike price, इन दोनों को अगर माइनस कर दोगे तो आपको एक्सट्रिंसिक वैल्यू इंट्रिंसिक वैल्यू मिल जाएगा, और इसी को जो ऑप्शन प्रीमियम के साथ जो इन द मनी हो चुका है उसी प्रीमियम के साथ माइनस कर दोगे तो आपको एज अ टाइम वैल्यू मिल जाएगा। ये एक तरीका हुआ। लेकिन इसके अंदर जो सेवेंटी नाइन रुपीज़ जो हमें प्रीमियम मिल रहा था, क्या वो फेयर वैल्यू है? मतलब इसी को जो मेन कैलकुलेशन जो इसी का है, टाइम वैल्यू का है मेन कैलकुलेशन, जो सेवेंटी नाइन रुपीज़ आपको मिल रहा है, क्या ये राइट है? ये कहीं महंगा तो नहीं है या ये कहीं सस्ता तो नहीं है? इसका सही अगर आप ऑप्शन बायर का नज़र नज़रिए से देखोगे तो कहीं ये महंगा तो नहीं है सेवेंटी नाइन रुपीज़, ये मेरे को सही दाम पे दे रहा है। इसको पता करने के फॉर्मूले को हम बोलते हैं, कैलकुलेशन को ही बोलते हैं Option Pricing Model, ठीक है। एक्सट्रिंसिक वैल्यू मतलब जो टाइम वैल्यू इसको कैलकुलेट करने का जो मॉडल है, फॉर्मूला है, इक्वेशन है, इसी को हम बोलते हैं Option Pricing Model. तो अभी समझते हैं क्या क्या इक्वेशन जो है काम करता है। मार्केट में जो है मोस्ट तीन ही इक्वेशन जो है, तीन ही फॉर्मूला जो है काम करता है। वो है सबसे पहला जो है विनोमल Binomial Option Pricing Model, दूसरा है मोंटे कार्लो सिमुलेशन एंड तीसरा है Black-Scholes Black-Scholes Model. यह ब्लैक सोल मार्टिन मॉडल बहुत लोग बीएसएम मॉडल बोलते हैं क्योंकि ब्लैक सोल और मार्टिन जो है दो व्यक्ति थे और दोनों ने ये मॉडल बनाया था। तो सबसे पहले समझते हैं Binomial Option Pricing Model.
और ये मॉन्टे कार्लो सिमुलेशन, ये दोनों जो है हमारे किसी काम के नहीं है, मतलब ये दो यूज़ नहीं होते इंडिया में। और फिर भी मैं आपको अगर जानकारी के लिए फिर भी आप जानना चाहते हो, फिर भी मैं थोड़ा सा एज ए ब्रीफिंग दे देता हूँ आपको एज ए कि ये दोनों का क्या क्या मतलब कैसा कैलकुलेशन होता है। सबसे पहले समझते हैं Binomial Option Pricing Model को। Binomial Option Pricing Model का जो फॉर्मूला है बहुत ही आसान फॉर्मूला होता है। उसमें क्या होता है, फर्दर गेस पे काम करता है, मतलब कि जो है प्राइस प्रिडिक्शन पे काम होता है। अभी जैसे कि मान लेते हैं हंड्रेड रुपीज़ पे, मान लेते हैं हंड्रेड रुपीज़ पे कोई स्टॉक प्राइस चल रहा है, अगर ये प्राइस एक सौ दस पे गया तो यहाँ पे नहीं, यहाँ पे थोड़ा सा साइड करके दिखाता हूँ। मान लेते हैं कोई चीज़ जो है हंड्रेड रुपीज़ पे चल रहा है, अगर ये प्राइस एक सौ दस पे गया तो उस समय ऑप्शन का प्राइसिंग क्या होगा। फिर जो है उसी एक सौ नौ, क्या बोलते हैं, नाइन्टी रुपीज़ पे गया तो क्या होगा प्राइस का। फिर जो है दोबारा जो है अगर नाइन्टी से एट्टी गया तब क्या होगा, या एट नाइन्टी से जो है एक सौ बीस पे गया तब क्या होगा, या एक सौ दस से जो है एक सौ बीस पे गया तो क्या होगा प्राइसिंग, या नाइन्टी पे गया तो क्या कैसा होगा प्राइसिंग मॉडल। बस एक नॉर्मल चीज़ है, वही चीज़ आपको बता देता हूँ। फिर दोबारा जो है इसको जो है फर्दर प्रिडिक्शन पे काम करता है, हर एक कदम पे जो है प्रिडिक्ट करता है कि प्राइसिंग मॉडल क्या होगा। तो ऐसे करते करते एक ट्री जैसा बन जाएगा हर जगह पे, ऐसा आता जाएगा। इसी को जो बोलते हैं Binomial Pricing Model. जानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एज ए यूज़ नहीं होता है, बस एक मोटा मोटा ब्रीफिंग आप समझ लो, अंडरस्टैंड कर लो बस। दूसरा है Monte Carlo, sorry Monte Carlo simulation model. ये भी आपका कोई, ये भी जो है हमारा कोई काम के नहीं है। अगर ऐसे देखिए बड़े बड़े जो जिनके पास ऐसे मशीनरी है, इक्विपमेंट्स है, सॉफ्टवेयर है, लोग है, टीम है, वो लोग ये यूज़ करते हैं मॉन्टे कार्लो सिमुलेशन। इस, इसमें क्या होता है कि मान लेते हैं कि नौ रुपये में कोई स्ट्राइक प्राइस चल रहा है, ठीक है, अगर नौ रुपये से प्राइस दस पे गया तो क्या होगा, दस पे के बाद जो बारह रुपये पे गया तो क्या होगा, तेरह रुपये पे गया तो प्राइसिंग क्या होगा, चौदह रुपये पे गया। ऐसे रैंडम प्रिडिक्शन में काम करता है मॉन्टे कार्लो सिमुलेशन जो है, एक रैंडम प्रिडिक्शन करता है, पंद्रह पे गया तो क्या होगा, इन सबको मिला के जो है एक रैंडम प्रिडिक्शन किया जाता है। इसी के ऊपर जो है मॉन्टे कार्लो सिमुलेशन किया जाता है। मुझे नहीं लगता इंडिया में कोई यूज़ करता है। मेन जो हमारा टॉपिक है वो है बीएसएम मॉडल, या जिसको हम बोलते हैं ब्लैक शोल मार्टिन मॉडल। तो ये है हमारा काम की चीज़। इसी फॉर्मूले के मदद से जो है हम ऑप्शन प्राइसिंग को निकालते हैं या ऑप्शन प्राइसिंग को, ऑप्शन के प्रीमियम को जो है कैलकुलेट करते हैं, उसका जो फेयर टाइम वैल्यू है क्या वो सही है या गलत। तो इसी को हम समझते हैं। देखिए इसी में भी मैं आपको बता देता हूँ, ये जो फॉर्मूला है ये छह चीज़ों से मिला के बनता है। सबसे पहले जो है हमारा टाइप ऑफ ऑप्शन, मतलब कॉल एंड पुट, इसको मिला के आपको मतलब छह चीज़ों का पता होना चाहिए, तभी आप इसको कैलकुलेट कर सकते हो। उसके बाद स्पॉट प्राइस की मार्केट कहाँ पे खड़ा है या किस जगह पे मार्केट अभी रुका हुआ है, क्लोजिंग दिया है। टाइम ऑफ एक्सपायरी, कितने दिन बचा है कॉन्ट्रैक्ट में, जो भी आपने डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट लिया है उसमें आपका कितना दिन बचा हुआ है, उसी को हम बोलते हैं time of expiry. Strike price, कौन से स्ट्राइक प्राइस का आप प्रीमियम निकालने चाहते हो, प्रीमियम का कैलकुलेशन करना चाहते हो। पांचवा है वॉल्टिलिटी, मार्केट में आई हुई है वॉल्टिलिटी कितना परसेंट है। दूसरा है रिस्क फ्री रेट, मतलब आपके बाजार में जो है इंटरेस्ट रेट कितना चल रहा है, रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट कितना चल रहा है। जैसे इंडिया में छः परसेंट सात परसेंट चलता है, वैसे तरीके का रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट कितना है। इन छह चीज़ों का आपका पता होना चाहिए बीएसएम मॉडल को कैलकुलेशन करने के लिए। अभी चलते इक्वेशन में चलते हैं कि इक्वेशन क्या है। देखिए घबराइए मत, इक्वेशन देख के, इक्वेशन काफ़ी बड़ा है, कॉम्प्लेक्स है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि आसान तरीके से इसका यूज़ कैसे करते हैं। देखिए ज़रूरी नहीं कि आप एक अच्छे बाइक रेसर बनने के लिए आपको मैकेनिक बनना पड़ेगा, समझ रहे हैं मेरी बात को। मतलब आप एक अच्छे मैकेनिक हो या आप एक बाइक अच्छा बाइक रेसर हो, दोनों अलग चीज़ है, इस चीज़ को समझिए। लेकिन एज ए एक बाइक रेसर को थोड़ा बहुत मैकेनिक का काम भी आना चाहिए, थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं कि उसमें दोनों अच्छे, दोनों में अच्छे हो जाओ, ऐसे नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे कॉल का जो फॉर्मूला है यहाँ पे अगर देखोगे इसको, यहाँ पे देखोगे एस, एस का मतलब है हमारा spot price, N D one, N D one का मतलब है हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व। उसके बाद के ई, के ई जो हमारा होता है, जो टाइम एक्सपायरी के लिए टाइम बचा है, बहुत लोग अलग अलग मैंने टेक्स्ट बुक में देखा है कि किसी में एक्स भी यूज़ करते हैं, किसी में के भी यूज़ करते हैं, ऐसे बहुत सारे हैं। डेट ऑफ एक्सपायरी और इसके बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व टू, मतलब एन डी टू। अभी इस फॉर्मूले के मदद से सबसे पहले तो आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व मतलब N D one and N D two निकालना पड़ेगा, मतलब नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व का जो फॉर्मूला है उसको निकालना पड़ेगा। वो कैसे करेंगे? नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व का जो चार्ट है वो इस तरीके से होता है, स्टैटिस्टिक को मिला के उसका एक मतलब बहुत सारे स्टैटिस्टिक के ऊपर कुछ कैलकुलेशन लगा के ऐसे जो है एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व बनाया जाता है। मतलब जो वो है कि नॉर्मल एन डी वन जो है सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास, उसके बाद जो है नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व जो है नाइन्टी परसेंट के आसपास, ऐसे एक स्टैटिस्टिक के बेसिस पे ये बनाया जाता है फॉर्मूला। फॉर्मूला आपको दिखा देता हूँ, ये रहा उसका फॉर्मूला। यहाँ पे जो है एन डी वन का फॉर्मूला आपको दिखाई दे रहा होगा और यहाँ पे जो है एन डी टू का फॉर्मूला दिखाई दे रहा होगा। अभी आप बताओ कि इतने सारे कैलकुलेशन करने के बाद मैं कैलकुलेशन करता रह जाऊंगा या ट्रेड करूंगा?
तो सवाल ये होता है, तो सबसे बड़ा सवाल है ये जो फॉर्मूला है और ये जो इक्वेशन है ये ट्रेडिंग के लिए इर्रिलेवेंट है, कोई भी काम का नहीं है इस ट्रेडिंग में। मैं ट्रेडिंग की बात कर रहा हूँ, आप सीए फाइनल दे रहे हो उसकी बात अलग है, मैं ट्रेडिंग की बात कर रहा हूँ। ये जो फॉर्मूला है ये हमारे रिटेल ट्रेडर या ट्रेडिंग के लिए किसी काम का नहीं है। और ये बात भी सच है, इस फॉर्मूले के बिना आप जो है ऑप्शन के प्राइसिंग मॉडल को आप नहीं निकाल सकते। तो आप बोलोगे भैया आपने तो धर्म संकट में डाल दिया कि भैया हम इस इक्वेशन को सीखिए या नहीं सीखिए। उसके लिए भैया कैलकुलेटर है ना, क्यों टेंशन ले रहे हो? अगर इस फॉर्मूले की मदद से अपने कैलकुलेशन करके निकालने जाओगे तब तक ट्रेड छूट के किसी और के हाथ के, मतलब ट्रेड निकल जाएगा तब तक, या बहुत टाइम लगेगा, बहुत कॉम्प्लेक्स है। तो इसीलिए आप जो है सबसे यूज़फुल तरीका है आप ऑप्शन प्राइसिंग कैलकुलेटर को यूज़ कीजिए। कैसे मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले चलेंगे हम यहाँ पे गूगल पे चलेंगे, गूगल पे चलते हैं भैया, और यहाँ पे लिख देते हैं ऑप्शन प्रीमियम कैलकुलेटर, बस इतना आपको टाइप करना है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे कैलकुलेटर मिल जाएंगे। यहाँ पे अगर देखोगे अपस्टॉक का भी, ऑप्शन कैलकुलेटर का भी, ये उसके बाद जो है बहुत सारे यहाँ पे देखिए ढेरों कैलकुलेटर मिल जाएगा। टेंशन मत लीजिए, मैं आपको सिखा देता हूँ। मैं ज़ीरोधा का करके देखता हूँ। ओके, तो ये रहा ऑप्शन कैलकुलेटर। अभी आप सोचिए कि उतने इक्वेशन मतलब उतने सारे फार्मूला यूज़ करके आप अगर ट्रेडिंग करने जाओगे तो आप दो दिन में ट्रेडिंग छोड़ दोगे यार। ट्रेडिंग के लिए वो चीज़ यूज़फुल नहीं है, सच बताऊँ। लेकिन ऑप्शन का अगर वैल्यू मतलब राइट वैल्यू मेरे को निकालना है या ऑप्शन का जो प्रीमियम है इसको समझना है कि ये फेयर वैल्यू पे है या सस्ता है, महंगा या सही दाम पे है, इसको पता करने का एक ही तरीका है। इतना क्या, दो तरीका है, सॉरी एक नहीं, एक तो फॉर्मूले की मदद से कर सकते हैं या आप सीधा कैलकुलेटर यूज़ कर सकते हैं, प्रीमियम कैलकुलेटर आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं प्रीमियम कैलकुलेटर में एक मिनट थोड़ा सा मेरे को, चलिए कहाँ गया, ओके एक मिनट, ओके ट्रेडर्स, ओके यही वाला हम ऑप्शन चेन ले लेते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो।
यहाँ पे हम एक किसी भी एक स्ट्राइक प्राइस का हम प्रीमियम का जो फेयर वैल्यू हम निकालेंगे, ठीक है, जो कि हमारे ट्रेडिंग में काम आएगा, ठीक है। जब भी आप आगे से देखिए, कई सारे ऑप्शन के कई सारे टेक्निक्स हैं, कई सारे यूज़ है, तो ऑप्शन का अगर आप फेयर वैल्यू निकालना जानते हैं, मतलब सही दाम निकालना जानते हैं, तो आगे से जब भी आप ऑप्शन कोई बाई करेंगे या सेल करेंगे तो आप एक बार कैलकुलेशन जैसे स्ट्राइक प्राइस का कर देंगे तो आपको पता लग जाएगा, हाँ मेरे को ये, अगर आप बाइंग कर रहे हो तो आपको ये सही दाम पे मिल रहा है क्या नहीं, ये चीज़ आपको पता लग जाएगा। देखिए हम यहाँ पे मैं बताता हूँ, चलिए बाईस हज़ार तीन सौ का एट द मनी का ही हम ले लेते हैं एग्जाम्पल के लिए, ठीक है, कि हम जो है यहाँ पे बाईस हज़ार तीन सौ का जो है स्ट्राइक प्राइस में जो प्रीमियम कॉल का प्रीमियम एक सौ बीस रुपये का है और पुट का प्रीमियम जो है वन थर्टी थ्री रुपीज़ का है। क्या ये सही है, मतलब सही दाम है, ये महंगा है या सस्ता नहीं है, इसको समझते हैं। सीधा हम जाएंगे कैलकुलेटर पे, यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे हम कुछ डिटेल डालेंगे। स्पॉट प्राइस है, मतलब मार्केट जहाँ पे खड़ा है बाईस हज़ार तीन सौ पे खड़ा है। स्ट्राइक प्राइस हम बाईस हज़ार तीन सौ का ही निकालेंगे, एट द मनी का ही निकालेंगे, ठीक है। एक्सपायरी कितने, एक्सपायरी के डेट हम यहाँ पे डाल देंगे। एक्सपायरी है गुरुवार को एक्सपायरी होता है, पच्चीस तारीख को एक्सपायरी है। वॉल्टिलिटी कितना है ये देख लेंगे। यहाँ पे आपको मिल, वॉल्टिलिटी कहाँ मिलेगा आपको, ये जो आईवी लिखा हुआ है पंद्रह पॉइंट सिक्स जो है इसका आईवी है, ठीक है, पंद्रह पॉइंट सिक्स। आप जो है एनएससी का चेन भी ले सकते हैं। इंटरेस्ट रेट देखिए, इंटरेस्ट रेट जो होता है इसका थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। एनएससी जो है फिक्स इंटरेस्ट रेट लेता है, मतलब दस परसेंट वो हमेशा इंटरेस्ट रेट फिक्स रखता है, वो सेवन परसेंट यूज़ नहीं करता, दस परसेंट जो है यूज़ करता है। मैं आपको दिखा दूंगा कहाँ पे लिखा रहता है कि जो है इंटरेस्ट रेट एनएससी ने यूज़ किया है। तो यहाँ पे सीधा आप कैलकुलेटर पे दबा देंगे, यहाँ पे जो है प्रीमियम आपको फेयर वैल्यू मिल जाएगा। एक सौ पैंतीस रुपया जो कॉल का प्राइस है और एक सौ सोलह रुपया जो है ए, ए, क्या बोलते हैं इसका पुट का प्राइस है। अभी ये देखिए थ्योरेटिकल प्राइस है, मतलब इसका मतलब ये नहीं कि ऑप्शन चेन में भी जो है इतना ही वैल्यू रहेगा, ठीक है। वहाँ पे जो डिमांड सप्लाई के ऊपर जो है वो प्राइस आपको मिलेगा। तो इससे आपको अंदाज़ा हो गया कि ये फेयर, इसका फेयर वैल्यू कितना है, एक सौ पैंतीस रुपया कॉल का और एक सौ सोलह रुपया पुट का। यहाँ पे हमको कितना मिल रहा है, एक सौ तैंतीस रुपया जो है पुट का मिला है और एक सौ बीस रुपया जो कॉल का मिला है। तो ये एकदम सही फेयर वैल्यू प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। अभी आपको एग्जैक्ट उसकी तरह नहीं मिलेगा, उसके आसपास मिलेगा। अगर इन दोनों के बीच में गैप बहुत ज़्यादा हो जाता है, मतलब स्ट्राइक प्राइस का जो गैप है, अगर मान लेते हैं कि जहाँ पे हमको कैलकुलेटर पे एक सौ तैंतीस रुपये मिल रहा था और यहाँ पे जो है हंड्रेड रुपीज़ मिल रहा था, तो इसमें मतलब स्ट्राइक प्राइस पे आपको जो है मतलब सस्ते पे सस्ते पे ट्रेड हो रहा था, तो मतलब उसमें आप खरीद के ट्रेड कर सकते हो। या अगर इसमें अगर मान लेते हैं कि एक सौ अस्सी पे ट्रेड हो रहा है और यहाँ पे जो कैलकुलेशन में जो है एक सौ क्या बोलते हंड्रेड रुपीज़ है और यहाँ पे जो एक सौ तैंतीस रुपये पे ट्रेड हो रहा है, तो मतलब कि जो है प्रीमियम हमको महंगा चिपकाया जा रहा है, कोई हमको महंगा दाम पे बेच रहा है। तो ये है Option Pricing Model. इन, इन्हीं सारे चीज़ों से जो है ऑप्शन प्राइसिंग जो है बनता है और ऑप्शन प्रीमियम आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ऑप्शन प्राइसिंग का जो है क्लास अच्छा लगा और क्या इसमें मैंने जितना मैंने कोशिश किया, जितना मैं आपको छोटे में समझा सकता हूँ, मतलब जितना कम टाइम में मैं आपको समझा सकता हूँ और कितना मैं काम की चीज़ आपको यहाँ पे दे सकता हूँ, इस चीज़ पे मैंने फोकस किया। फुल डिटेल में मैं नहीं गया हूँ क्योंकि जो इक्वेशन वगैरह है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है और उसको मैं समझाने जाऊँगा या खुद समझने जाऊँगा तो मैं भी जो मैंने भी जो सीखा था वो चार साल पहले सीखा था और आज मुझे भी जो दोबारा इसको रिवाइज़ करना पड़ा, मतलब कि कितना कॉम्प्लेक्स हो सकता है, आप समझ सकते हो इस चीज़ को। तो मैं लेकिन मैंने आपको जो काम की चीज़ आपको बता दिया है कैसे आपको जो है इजीली इसको यूज़ करना है। एज ए ट्रेडिंग के पर्पज़ से आपको जो है इक्वेशन कोई काम का नहीं है, लेकिन आपको एज ए ऑप्शन कैलकुलेटर के यूज़ करके आप जो है इसको बहुत ही अच्छे तरीके से एक यूज़फुल तरीके से आप जो है प्रीमियम को समझ सकते हो या ऑप्शन के प्रीमियम कैसे बनता है ये आप समझ सकते हो। तो मैं, मैं उम्मीद करता हूँ आपको क्लास पसंद आया होगा और पसंद आया तो लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी ट्रेडिंग। नमस्कार मेरी ट्रेडिंग फैमिली, तो कैसे हो आप सब और कैसी चल रही है आप सबकी ट्रेडिंग। मैं हूं आपका दोस्त आशीष और आप देख रहे हैं BENGAL BULLS। तो यह है हमारा ऑप्शन ट्रेडिंग कोर्स का आज है हमारा चौथा पार्ट। पहला तीन पार्ट आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहाँ पे जाइए और प्लीज़ उस उन वीडियोस को आप देखिए, वो क्लासेस को आप देखिए, तो आपको जो है ये पार्ट आपको समझ में आएगा। देखिए ये कोर्स भले यूट्यूब पे फ्री है लेकिन किसी भी पेड कोर्स से कम नहीं होगा, इतना मेरा गारंटी है। और ये कोर्स ख़त्म होते होते आपका जो ऑप्शन का बेसिक्स है वो बिल्कुल भी क्लियर हो जाएगा। और इस सीरीज़ में भले बेसिक कोर्स है लेकिन मैं अगर कोर्स सही चलता है, मतलब यूट्यूब पे सही चलता है, तो मैं इंटरेस्ट लेके बाकी फुल ऑप्शन ट्रेडिंग का कोर्स भी बना दूंगा, डोंट वरी। लेकिन फ़िलहाल हमारे बेसिक कोर्स चलेंगे, बेसिक थ्योरेटिकल कोर्स चलेंगे और इसमें हम सीखेंगे ऑप्शन का ए टू जेड, जितने भी आपके ऑप्शन ट्रेडिंग के करियर में काम आने वाली हर एक चीज़ मैं कवर करूंगा। तो आज का क्लास है Option Pricing Model या ऑप्शन प्रीमियम। तो मिलते हैं हमारे स्क्रीन पर, आगे की जर्नी हम वहीं से शुरू करते हैं। है?